हम स्टैटिस्टिक्स में किस तरह के एनालिसिस किए जा सकते हैं इसकी बात को आगे बढ़ाते हैं और इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स में टेस्ट ऑफ एसोसिएशंस की बात करते हैं। सिर्फ याद दहानी के लिए एक फ़िक्रा अर्ज़ करता हूँ कि इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स हमने कहा था कि दो तरह के इन्फ्रेंसेस ड्रॉ करने में इस्तेमाल होती है, एक डिफरेंस से रिलेटेड इन्फ्रेंसेस और दूसरे एसोसिएशन या रिलेशनशिप से मुतल्लिक डिफरेंसेस हैं या रिलेशनशिप्स हैं रादर जो निकाले जा सकते हैं। हमने डिफरेंस के टेस्टों के बारे में ब्रीफ सी बात, सिर्फ इंट्रोडक्टरी लेवल की बात हमने की। उसी तरह इंट्रोडक्टरी लेवल की गुफ्तगू हम एसोसिएशंस के टेस्ट के बारे में भी करते हैं। आप रिलेशनशिप के लिए जो टेस्ट इस्तेमाल करेंगे उसमें हम दो तरह, दो इकसाम की के टेस्ट मौजूद हैं। एक तो वो जो रिलेशनशिप निकालते हैं जिनके ज़रिए से हम, और जब रिलेशनशिप स्ट्रांग निकल आते हैं तो उसको हम प्रेडिक्शन की बेस के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उस पर हम रिग्रेशन से रिलेटेड टेस्ट भी अप्लाई करते हैं। एसोसिएशन से यहाँ मुराद है कि जब आप किसी भी दो वेरिएबल्स के दरमियान ये देखना चाहते हैं कि ये आपस में एक दूसरे से कितने रिलेटेड हैं, कितने मुंसलिक हैं। मिसाल के तौर पे किसी की हाइट का उसके कदम के साइज़ के साथ कितना ताल्लुक़ है, तो अगर किसी शख्स का कद बढ़ता जाए तो क्या उसके कदम का साइज़ भी बढ़ता जाता है? इन दोनों बातों का आपस में कोई ताल्लुक़ है? इसी तरह किसी शख्स की अगर अपने पढ़ाई में मेहनत ज़्यादा होती जाए तो क्या इससे उसके रिज़ल्ट का कोई ताल्लुक़ है आपस में या नहीं है? आप इस तरह के रिसर्च के सवालात जो होते हैं जिनमें एक चीज़ के साथ दूसरी चीज़ के होने का ताल्लुक़ जो है वो या उसकी प्रोबेबिलिटी जो है उसको आप वर्कआउट करना चाहते हैं, इम्कान देखना चाहते हैं और फिर मुतय्यन करना चाहते हैं कि ये रिलेशनशिप कितना स्ट्रॉन्ग है। तो रिलेशनशिप के जो टेस्ट हैं इनका जो न्यूमेरिकल रिज़ल्ट आता है वो अमूमी तौर पे ज़ीरो और प्लस माइनस वन के दरमियान एक नंबर है। दो चीज़ें अगर आपस में सौ फीसद जुड़ी हुई हैं, यानी एक होगी तो लाजमन दूसरी हो जाएगी, तो ये ताल्लुक सौ फीसद तक जा सकता है।
या इसका दूसरा अपोजिट एंड क्या है कि ये बिल्कुल ना हो कोई ताल्लुक, एक चीज़ के होने का दूसरी चीज़ के होने से कोई ताल्लुक हो ही ना। या ये हो सकता है कि बिल्कुल इन्वर्स हो कि एक चीज़ ज़्यादा होती जाएगी तो दूसरी कम होती चली जाएगी, ऐसा भी है। मसलन आप मेडिसिन का इस्तेमाल बढ़ाते जाएंगे तो हो सकता है आपकी बीमारी जो है वो कम होना शुरू हो जाए। ये जो रिलेशनशिप है ये इन्वर्स रिलेशन है, इसकी वैल्यू नेगेटिव में आती है। सो रिलेशनशिप दो तरह के हैं, पॉजिटिव रिलेशनशिप्स हैं और इन्वर्स रिलेशनशिप हैं, डायरेक्ट रिलेशनशिप हैं और इन्वर्स हैं। डायरेक्ट क्या होता है कि एक वेरिएबल को बढ़ाते जाएं दूसरा भी बढ़ता जाएगा। जैसे मैंने कहा कि आप किसी की हाइट बढ़ाते जाएं उसके कदम का साइज़ बढ़ता जाएगा। आप मेहनत ज़्यादा करते चले जाएं आपकी रिज़ल्ट जो है वो बेहतर होना शुरू हो जाएगा। और इन्वर्स रिलेशनशिप क्या होता है, आपका फ़र्ज़ कर लीजिए कि आप मेडिसिन की क्वांटिटी बढ़ा बढ़ा दें या उसको बेहतर करते जाएं, बीमारी की क्वांटिटी कम होना शुरू हो जाती है। ये इन्वर्स रिलेशनशिप हो सकता है। इसी तरह आपकी स्ट्रेस और अचीवमेंट, स्ट्रेस बढ़ती जाएगी तो अचीवमेंट हो सकता है कम होती चली जाए, तो ये जो है ये इन्वर्स रिलेशन है। अगर आपका डाटा नॉमिनल नौइयत का है तो उसके लिए जो टेस्ट रिलेशनशिप के यूज़ होते हैं वो काई स्क्वायर है। देखिए काई स्क्वायर डिफरेंस में भी लिखा हुआ था, काई स्क्वायर इसमें भी आ रहा है। क्यों कि काई स्क्वायर एक फैमिली ऑफ टेस्ट है, उसके अंदर बहुत सारे टेस्ट रिलेशनशिप देखने के भी हैं और बहुत सारे डिफरेंस देखने के भी हैं। इसके अलावा आपके पास एक और जो बहुत कॉमनली इस्तेमाल फार्मूला है वो है पियर्सन प्रोडक्ट मोमेंट के नाम से। ये भी रिलेशनशिप देखने का फार्मूला है। उस वक्त जब आपका डाटा जो है वो इंटरवल हो या रेशो हो, उसके वेरिएबल्स के ने जो डाटा जनरेट किया उसका लेवल ऑफ मेजरमेंट यानी इंटरवल और रेशो होगा, तो आप पियर्सन प्रोडक्ट मोमेंट के ज़रिए से वो रिलेशन निकाल सकते हैं। अगर आपका डाटा रैंक्ड है, ऑर्डर डाटा है, ऑर्डिनल है, तो उस सूरत में आपको जो टेस्ट यूज़ करना चाहिए वो स्पीयरमैन रैंक ऑर्डर टेस्ट है। उसके नाम में ही देखिए रैंक ऑर्डर लिखा हुआ है, तो आप उसके लिए स्पीयरमैन का टेस्ट इस्तेमाल करते हैं। तो रिलेशनशिप के अमूमन जो हम इस्तेमाल करते हैं वो ये तरीके हैं। इसके अलावा और भी हैं, पॉइंट बाय सीरियल भी एक तरीका होता है, और भी फार्मूले हैं बहुत सारे, लेकिन अपने बेसिक कॉन्सेप्ट में इसी तरह के हैं। इसके बाद बात आ जाती है रिग्रेशन की। ये प्रेडिक्शन की गुफ्तगू है। मसलन अभी तक आप एसोसिएशन देख रहे हैं, जैसे बादलों के आने में और बारिश के होने में एसोसिएशन, लेकिन जब आप ये एसोसिएशंस बहुत स्ट्रांग हो जाती हैं, यानी ये बहुत कवी हद तक ये इम्कान पैदा होता है या ये यकीन हो जाता है हमें कि अच्छा इस तरह के बादल होते हैं तो बारिश ज़रूर हो जाती है। और जब ये मैं बहुत दफ़ा ये तजर्बा कर लेता हूँ कि मैं अपने ऑब्ज़र्वेशन को अपनी सच होते हुए देख लेता हूँ, तो मुझे एक हद तक यकीन हो जाता है और मैं बादलों की सूरत देख के, उनकी नौइयत देख के ख़ुद ही कह देता हूँ कि बारिश होगी आज।
इसकी प्रेडिक्शन कर देता हूँ कि वो बारिश होगी। जब दो वेरिएबल आपस में बहुत स्ट्रांगली एसोसिएटेड हो जाते हैं या होते हैं तो एक दूसरे का प्रेडिक्टर बन जाता है, यानी एक का होना दूसरे के अभी होने से पहले ही हम फैसला कर लेते हैं कि ये हो जाएगा इसके बाद। तो ये जो जब आपका रिलेशनशिप दो वेरिएबल्स का इतना प्रेडिक्टेबल हो जाए कि एक के होने को दूसरे के होने से जोड़ा जा सके जबकि अभी वो नहीं हुआ होता, फ्यूचर में होना होता है उसने, हम कहते हैं कि जो वेरिएबल्स बहुत स्ट्रांगली एसोसिएटेड होते हैं वो आपस में एक दूसरे के, उनमें से एक दूसरे का प्रेडिक्टर बन जाता है। जब भी आप प्रेडिक्शन से रिलेटेड एनालिसिस करना चाहते हैं, यानी एसोसिएशन का ही समझ लेना कि ये एक स्पेशलाइज्ड केस है कि जिसमें एसोसिएशन इतनी स्ट्रांग हो गई है कि अब एक दूसरे का प्रेडिक्टर बन गया है और आप ये बात टेस्ट करना चाहते हैं कि ऐसा है या नहीं है, तो आप इसके लिए रिग्रेशन इस्तेमाल करते हैं। और रिग्रेशन में आगे फिर मुख्तलिफ सूरतें हैं, लीनियर है, मल्टीपल है, और और उसकी जो आजकल यूज़ मॉडलिंग की सूरत में यूज़ होना शुरू हो गया है वो एक उसकी आजकल की मॉडर्न तरीन शक्ल है। लेकिन बाय कॉन्सेप्ट रिग्रेशन यही है। इसका मतलब है रिग्रेशन अप्लाई करने से पहले मुझे ये यकीन होना चाहिए कि इन जिन वेरिएबल्स में मैं चेक कर रहा हूँ कि क्या एक वेरिएबल दूसरे का प्रेडिक्टर है या नहीं, ये यकीन होना ज़रूरी है कि उनके दरमियान रिलेशनशिप स्ट्रांग होगा या नहीं। आप स्ट्रांग रिलेशनशिप किसको कहेंगे? आप जब टेस्ट इस्तेमाल करते हैं रिलेशनशिप का, तो जैसे मैंने पहले कहा कि रिलेशनशिप की वैल्यू ज़ीरो और वन के दरमियान आएगी। जितनी ये वैल्यू वन के करीब जाएगी उतना स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है, जितनी ये ज़ीरो के करीब आएगी उतना रिलेशनशिप कम है। और अमूमन किताबें कहती हैं कि पॉइंट सिक्स से ज़्यादा, यानी सिक्सटी परसेंट कह लेना, पॉइंट सिक्स का मतलब सौ में से पॉइंट सिक्स का मतलब है सिक्सटी परसेंट। तो अगर दो चीज़ें, दो वेरिएबल आपस में सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा एसोसिएटेड हों तो हम कहते हैं कि इनके दरमियान रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग है और इनके दरमियान आप प्रेडिक्शन देख सकते हैं, एक को as a predictor of other देख सकते हैं, और उन सिर्फ उन वेरिएबल्स पे आपको रिग्रेशन अप्लाई करनी चाहिए जिनके दरमियान स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप इस्टेब्लिश हो जाए।